दीपोत्सव पूरे भारत वर्ष की पहचान है। पूरे वर्ष भारतीयों को इस त्योहार का इंतजार रहता है। दीपावली के पावन पर लोग इस बार इको फ्रेंडली दिवाली मनाने को लेकर काफी उत्साहित हैं। आइए देखते हैं खास रिपोर्ट।
जो गाय के गोबर के आप लोग दीपक बना रहे हैं, इसमें आपने क्या क्या डाला है इसमें?
इसमें काली मिट्टी, गोबर सूखा और ये जमसिम गम।
फिर बाद में इनका प्रोसेस कैसे करते हैं बनाने का, आगे क्या करते हैं, इसकी विधि क्या है?
आगे इनके अंदर बनाते हैं ना, तेल लगा के, इससे निकल आता है। इसके कलर पेंट करते हैं, उससे क्या है, जलता नहीं दीपक, अच्छा रहता है, सुंदर भी दिखता।
दिवाली का पर्व आने वाला है और लोग काफ़ी उत्साहित हैं इको फ्रेंडली दिवाली मनाने के लिए, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
नमस्कार। दिवाली पूरी तरह से ऑर्गेनिक सुरक्षित मनानी चाहिए। दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मैं पिंजरापोल गौशाला और सनराइज ग्रुप की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ अर्जित करता हूँ। और इस दिवाली हम लोग यहाँ बहुत सुंदर सुंदर दीपक बना रहे हैं, रंग बिरंगे दीपक जो गौ माता के गोबर से बनाए जाते हैं। पिछले करीब पाँच छः वर्षों से हम गौ माता के गोबर के व्यवसायीकरण की दिशा में कार्य कर रहे हैं और हमारा पूर्ण मकसद ये रहता है कि हम गाय के गोबर से अनेकों उत्पाद बनाएँ, जिसमें कि गाय के गोबर की खाद है और दीपक हैं, राखियाँ हैं व अन्य और वस्तुएँ हैं, जिससे लोगों को पर्यावरण से से जोड़ा जाए और पर्यावरण से जोड़ा करके इको फ्रेंडली उनकी लाइफ स्टाइल के अंदर एक नेचुरल लाइफ स्टाइल का प्रवेश हो। आज की जो परिस्थिति है वो इतनी ज़्यादा भयावह हो चुकी है कि समय का अभाव रहता है और हम पूरी तरह से चाइना पे डिपेंड हो गए हैं। तो ये दो प्रकार से काम कर रहा है। एक तो महिला स्वरोजगार की दिशा में काम कर रहा है, जो पूरे देश भर में मैं समझता हूँ आज की तारीख में पाँच हज़ार महिलाएँ गांव-गांव में इसका काम कर रही हैं, चाहे वो गोबर की दीपक बनाना हो, चाहे राखियाँ बनाना हो, चाहे खाद बनाना हो। और आने वाले समय में ये बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और आप सबका सहयोग मिले, इस तरह की आशा हम चाहते हैं।
देखा जाए कि दिवाली पर लोग ज़्यादातर चाइनीज़ दीपक का प्रयोग कर रहे हैं। जो पहले की दिवाली हुआ करती थी, हर घर में 500 से हज़ार या 100 दीपक ला के लगाए जाते थे। अब कुछ सालों में देखा जा रहा है कि दीपक जो लाने का वो जितने लाते हैं उतने बहुत कम हो गए घरों में दीपक लगाना, और फिर जो चाइनीज़ दीपकों ने उनकी जगह ले ली है। तो अब आप लोग जो इको फ्रेंडली दीपक बना रहे हैं उसकी मतलब कैसे डिमांड आ रही है, कैसे वो बढ़ावा दे रहे हैं उस चीज़ को आप लोग?
देखिए, सबसे पहली बात है कि भारत और भारत के बाहर के लोग नेचुरल दीपकों को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। अभी पिछले साल हमने कई देशों में एक्सपोर्ट किए दीपक, जिसमें हमने दो लाख दीपक एक्सपोर्ट किए थे पिछले साल। इस बार बीस लाख दीपक हम लोग एक्सपोर्ट कर चुके हैं, तो और वो अमेरिका में यहाँ से गए हैं।
आप ये समझिए कि यदि अमेरिका जैसे देश के व्यापारी यहाँ से मंगा करके और वो वहाँ पे व्यवसाय कर रहे हैं तो ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा बड़ा स्केल है, क्योंकि दीपक प्रत्येक व्यक्ति को सौ से ज़्यादा नहीं चाहिए होते हैं। लेकिन उन्होंने हमें इतना बड़ा अवसर दिया और इतने सारे लोगों को रोज़गार दिया। इससे लगता है कि देश में भी इस चीज़ की गंभीरता से लेते हुए ये व्यवसाय बहुत आगे बढ़ने वाला है।
महिलाओं को कैसे रोज़गार मिल सकता है इस जो ऑर्गेनिक दीपक से हर गाँव तक कैसे फैल फैल सकता है ये?
देखिए, हम लोग इसकी ट्रेनिंग देते हैं। दीपक बनाना डाई का काम होता है, डाई हमारे यहाँ उपलब्ध होती है और दीपक बना करके उसकी बिक्री की व्यवस्था भी हम पहले से ही सुनिश्चित कर देते हैं। तो ये एक अच्छा रोज़गार है जिसमें लागत के नाम पे कुछ भी नहीं लगता और घरेलू रोज़गार है। घर में बैठ कर के महिलाएँ ये दीपक बना सकती हैं और एक दिन में यदि सौ दीपक बनाती हैं तो चार सौ रुपये की इनकम होती है उसकी। तो इस तरह से ये एक बहुत अच्छा प्लेटफार्म है और बहुत अच्छी सोच का काम।